आप लोग हमेशा देखते होंगे संविधान के भाग तीन के, जिसमें मौलिक अधिकार दिए गए हैं, दो अनुच्छेद हमेशा सुर्खियों में बने रहते हैं, चर्चा में बने रहते हैं। एक तो आपका आर्टिकल अनुच्छेद 20 है और एक आप देखेंगे अनुच्छेद 32 है। और ये आप लोग देखिए कि इतने महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं कि अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो सिविल सर्विस हो, स्टेट पीसीएस हो या वनडे एग्जाम हो, इनके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे तो आप देखेंगे इनसे जुड़े हुए क्वेश्चंस हर साल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और वैसे भी आप लोग भारतीय हैं, भारत में रह रहे हैं, तो आपके कुछ अधिकार भी हैं। और इन दो आर्टिकल के बारे में अगर आपको मालूम है तो बहुत सारी समस्याओं का समाधान आप खुद कर सकते हैं। किसी व्यक्ति पर आप देखिए झूठी एफआईआर हो जाती है और उसे पुलिस उठा ले जाती है, थाने ले जाती है, तो आप देखेंगे उससे जो कहा, उससे जो उगलवाया जाता है ना, उसका कोई महत्व नहीं होता है। जब आप देखिए अदालत में पेश किया जाता है, उस समय जो आप कहते हैं उसी को सच माना जाता है। ये भी आप लोग समझ लीजिएगा। चाहे पुलिस में आप लोग कोई भी आरोप कुछ कुछ भी स्वीकार कर लीजिए, कोई उसका कोई मतलब नहीं है। एक बात और उठती है यहां कि किसी व्यक्ति को अगर उठा लिया है तो क्या उसे खुद उसी के खिलाफ गवाह बनाया जा सकता है? बिल्कुल नहीं बनाया जा सकता है। कोई और गवाही दे रहा है ये अलग बात हो जाती है, लेकिन खुद को खुद के खिलाफ गवाही देने पर बाध्य नहीं किया जा सकता है। तो ये संविधान क्या कहता है, इस पर उस पर बात करेंगे हम लोग। और इन सब के अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप सुप्रीम कोर्ट जाइए आर्टिकल 32 के तहत, तो आप लोगों का अधिकारों की रक्षा करेगा सुप्रीम कोर्ट। और अगर अनुच्छेद 32 ना होता ना तो मौलिक अधिकारों का कोई मतलब भी ना होता। और आर्टिकल अनुच्छेद 226 भी पढ़ा होगा, जिसके तहत आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं अपने अधिकारों की सुरक्षा के लिए। और वैसे भी आजकल आप देख रहे हैं कि ये अनुच्छेद काफी चर्चा में इसलिए भी बने हुए हैं क्योंकि सीबीआई और ईडी के द्वारा जिन लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है, वो उनके ऊपर जो भ्रष्टाचार के आरोप लगे उन्हें वो स्वीकार नहीं कर रहे हैं, वो जांच में कुछ बता नहीं रहे हैं। और आप देखिए वही लोग अनुच्छेद 20 का हवाला देकर सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं अनुच्छेद 32 के तहत। तो सुप्रीम कोर्ट क्या कह रहा है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। अभी ये मामला इसलिए चर्चा में है क्योंकि दिल्ली के जो उप मुख्यमंत्री साहब हैं, जिनका नाम है मनीष सिसोदिया, और अब तो इन्होंने इस्तीफा दे दिया, शिक्षा मंत्री भी थे, इनों, इन पर आबकारी नीति यानी कि शराब नीति को लेकर कुछ घोटाले के आरोप लगे, इन्हें सीबीआई ने गिरफ्तार किया। लेकिन आप देखिए ये कुछ उनके सवालों के, सीबीआई के जो सवाल हैं उनके जवाब नहीं दे रहे हैं। और फिर आप देखिए कि इन्हें, इन्होंने खुद सुप्रीम कोर्ट चले गए अपने अधिकारों की रक्षा के लिए। और दिल्ली को देखें तो नई दिल्ली इसकी राजधानी, केंद्र शासित प्रदेश है। विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें, लोकसभा में सात सीटें हैं यहाँ, ठीक है। आम आदमी पार्टी के दिग्गज नेता मनीष सिसोदिया इन दिनों शराब आबकारी नीति मामले को लेकर लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। और सिसोदिया पर 2021 में लाई गई शराब नीति बनाने उसे लागू करने में हुई कथित अनियमितताओं में शामिल होने का आरोप लगा है। और हाल ही में आप देखेंगे कि उन्हें सीबीआई के द्वारा हिरासत में लिया गया था। सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहा हूं। एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना हुई थी। और सीबीआई के विशेष न्यायाधीश एम के नागपाल ने जांच के दौरान संतोषजनक जवाब देने में विफल रहने के कारण सिसोदिया को हिरासत में लेने की अनुमति दी थी। यानी कि सीबीआई का कहना है कि मनीष सिसोदिया या तो चुप रहकर सवालों का जवाब नहीं दे रहे हैं या फिर टाल मटोल कर रहे हैं। वहीं मनीष सिसोदिया का मानना है कि चुप रहना उनका मूल अधिकार है और अनुच्छेद 20 के मुताबिक उन्हें स्वयं के खिलाफ गवाह नहीं बनाया जा सकता है। और इसमें संविधान के भाग तीन को आप लोग पढ़िए और इसमें आप देखिए संविधान के भाग तीन को पढ़ेंगे, इसमें स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। और इसमें आप देखेंगे अनुच्छेद 20 में कहा गया है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में कुछ व्यक्ति को आरक्षण क्या दिए गए, संरक्षण दिए गए हैं। तो उन्हीं को लेकर बात हो रही है इसमें। उसी अनुच्छेद की आप देख रहे हैं चर्चा भी हो रही है। क्या हो रही है, चर्चा भी हो रही है, तो इसे भी आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे कि इतना ही नहीं, इस हिरासत के खिलाफ मनीष ने अनुच्छेद 32 को आधार बनाकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका भी दायर कर दी थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी इस याचिका को खारिज कर दिया है। और आप सभी जानते हैं सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं तो संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है और 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि अनुच्छेद 20 के 20 का जो अधिकार दिया गया है 20 में, उसका उल्लंघन किया जा रहा है। सबसे पहले बात आर्टिकल 32 की की करें, जिसे आधार बनाकर मनीष सिसोदिया ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। दरअसल अनुच्छेद 32 को संवैधानिक उपचार का अधिकार भी कहा जाता है और इसका मतलब है कि प्रत्येक नागरिक को जो मौलिक अधिकार संविधान द्वारा दिए गए हैं उनका हनन कोई होने पर कोई भी व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर कर सकता है। और सुप्रीम कोर्ट की यह जिम्मेदारी है कि वो नागरिकों के मौलिक अधिकारों को सुरक्षा और संरक्षण प्रदान करे। अब आप देखिए कि आपको बोलने की आज़ादी दी गई है, आपको संगठन की आज़ादी, संगठन बनाने की आज़ादी दी गई है, देश में एक जगह से दूसरी जगह घूमने की आज़ादी दी गई है। अगर इस सब पर प्रतिबंध कोई लगाता है तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा करेगा। लेकिन अपवाद भी यहाँ है कुछ।
अगर आप देखिए आपको संगठन बनाने की स्वतंत्रता दी गई है, अब आप लोग ऐसा कोई संगठन बना दीजिए जो आप देखेंगे कि देश की एकता अखंडता को नुकसान पहुंचाता है, तो वहाँ आपके अधिकारों पर रोक लग जाएगी, आपके संगठन पर रोक लग जाएगी। आप देखिए हमारे देश में तमाम संगठन हैं जिन पर रोक लगा दी गई बाद में, क्योंकि वो देश की एकता अखंडता या अशांति फैलाने की कोशिश कर रहे थे, नुकसान पहुँचा रहे थे। अभी हाल ही में आप लोगों ने P P F I, Popular Front of India पर प्रतिबंध लगाया, उसके बारे में भी देखा होगा। यह अनुच्छेद नागरिकों को उनके मूल अधिकारों की रक्षा के लिए गारंटी प्रदान करता है और यह आर्टिकल इतना महत्वपूर्ण है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा का दर्जा दिया। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब संविधान का जिन्हें जनक पिता भी कहा जाता है। और यहाँ संविधान की बात हो रही तो आप सभी को बता दूँ कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ संविधान आ चुका था, लेकिन पूरी तरह से 26 जनवरी 1950 को आपका संविधान लागू हुआ था। 26 नवंबर को आप लोग संविधान दिवस भी मनाते हैं। और मनीष सिसोदिया ने अनुच्छेद 20 में मिले मूल अधिकारों, अधिकार की रक्षा के लिए अनुच्छेद 32 को ही आधार बनाकर याचिका दायर की है। और मनीष का कहना है, मनीष सिसोदिया साहब का, कि उनके मूल अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। और बता दें भारतीय संविधान के भाग 3 में मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है और इसी में वर्णित अनुच्छेद 20 के अनुसार किसी व्यक्ति को किसी अपराध के मामले में स्वयं के खिलाफ गवाह बनने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। और साथ ही इस अनुच्छेद के तहत दोष साबित होने तक निर्दोष माने जाने का अधिकार और पूछताछ के दौरान चुप रहने का अधिकार भी शामिल किया गया है। आप देखिए हमारे देश में आरोप तो किसी पर भी लग सकते हैं, लेकिन जब तक आरोप सिद्ध नहीं हो जाते हैं उस, उसे दोषी नहीं माना जाएगा। आरोप लगना और आरोप सिद्ध होने में जमीन आसमान का फर्क होता है। हमारे देश में आप देखिए ईमानदार लोगों पर भी आरोप लग जाते हैं। अगर मनीष सिसोदिया ने आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी तो उनकी ये याचिका खारिज क्यों कर दी गई फिर? ये आप लोगों के मन में भी सवाल आ रहा होगा। सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि सिसोदिया को सीआरपीसी की धारा चार सौ बयासी के तहत पहले को हाईकोर्ट जाना चाहिए था और सीआरपीसी की धारा चार सौ बयासी के तहत आप अपने खिलाफ लिखाई गई एफआईआर को चैलेंज करते हुए हाईकोर्ट से निष्पक्ष न्याय की मांग कर सकते हैं। और इसके लिए आपको अपने वकील के माध्यम से हाई कोर्ट में एक प्रार्थना पत्र देना होता है और जिसमें आप पुलिस द्वारा दर्ज की गई एफआईआर पर प्रश्न चिन्ह लगा सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि भाई पहले आप लोग कहाँ हाई कोर्ट चले जाइए, अनुच्छेद 226 आपको बताया ना, उसके तहत। और आप देखते हैं कि हमारे देश में न्याय व्यवस्था भी एक क्रम में दी गई है। पहले आप देखते हैं कि जिला जिला अदालत होती है, स्थानीय अदालतें होती हैं, फिर हाई कोर्ट जाते हैं आप लोग, फिर सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। पूरा एक रहता है, प्रक्रिया रहती है। और डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट भी आपकी याचिका को स्वीकार कर सकता है और नहीं भी कर सकता है, ये भी रहता है।
Article 20 को अगर आप देखें तो अक्सर अपराधी Article 20 का इस्तेमाल करके अपराध की जांच के दौरान सहयोग करने से बचते हैं और अनुच्छेद 20 के गलत इस्तेमाल को रोकने के लिए साल 1961 में द स्टेट ऑफ बॉम्बे बनाम काठी कालू ओघाद के ऐतिहासिक मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने साक्ष्य प्रस्तुत करने और गवाह बनने के बीच अंतर स्पष्ट किया था। और इस ऐतिहासिक फैसले में सुप्रीम कोर्ट के 11 न्यायाधीशों की खंडपीठ ने फैसला सुनाया था कि फोटोग्राफ, उंगलियां, अंगूठे के निशान, हस्ताक्षर प्राप्त करने से अभियुक्त के आत्मदोष के खिलाफ अधिकार का उल्लंघन नहीं होगा। और 11 न्यायाधीश क्यों लिए जाते हैं किसी खंडपीठ में, ये भी सवाल आपका उठता रहता है कि विषम संख्या क्यों ली जाती है, सम क्यों नहीं ली जाती है। 11 की जगह 10 ले लेता या 12 ले ले लिए जाते, क्योंकि आप देखें कि अगर मान लीजिए 10 न्यायाधीश होते, 5 उसके पक्ष में हो जाते, 5 उसके विपक्ष में हो जाते, कोई निर्णय ही नहीं निकलता। तो विषम संख्या रखी जाती है कि कम से कम 6 अगर उसके पक्ष में होंगे 11 में से और 5 उसके विपक्ष में होंगे तो कोई तो रिजल्ट निकलेगा, या 5 उसके पक्ष में होंगे, 6 उसके विपक्ष में होंगे। तो इस तरह से आप देखेंगे विषम संख्या ही रखी जाती है कि कोई निश्चित निर्णय निकले। अगर मनीष सिसोदिया मामले की बात की जाए तो सीबीआई ने विशेष अदालत में यह तर्क दिया था कि सिसोदिया लगातार पूछताछ के दौरान सवालों का जवाब देने में टाल मटोल कर रहे हैं, इसलिए उन्हें हिरासत में रखना आवश्यक है। तो ये दोनों आर्टिकल्स की कहानी हो गई। और अब सो जी ये हाई कोर्ट जाते हैं, हाई कोर्ट क्या कहता है इनके मामले में, ये देखने लायक होगा। चलिए और किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हो तो उसका भी आप लोग नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग देख लेंगे एक जा, सामान्य जानकारी।